तो आइए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास, जिसमें हम आगे बढ़ाएंगे मैथ्स का topic trigonometry. So students, trigonometry में बेसिक क्वेश्चंस हमने कर लिए हैं, जिसमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का बेसिक Concept मैंने आपको समझा दिया था। सो आज की क्लास में मैं आपके लिए लेके आया हूं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो से रिलेटेड कुछ और एंगल्स के बारे में। अब ये, ये बिल्कुल नए तरीके के क्वेश्चन शुरू होंगे, जिसमें आपको बस एक टेबल को समझना है जो कि मैंने बोर्ड पे बनाया है, और उसके बाद उस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे। अब अंडर रूट का Concept मैं अच्छे से आपको समझा चुका हूं, तो इस पे बेस्ड जो क्वेश्चन होंगे वो अंडर रूट पे भी हो सकते हैं और नॉर्मल फ्रैक्शन पे भी हो सकते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स, आज की क्लास में मैं आपको जो टेबल है उसका इंट्रोडक्शन देता हूं और साथ में टेबल को याद करने का एक शॉर्टकट फॉर्मूला भी बताता हूं। स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। तो आप देख सकते हैं यहां पर मैंने लिखा है ratios of some specific angles. तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आपको पता ही है, ये छह तरह की रेशियोज होती हैं, तो इसको इसके हिसाब से ही कुछ एंगल्स के ऊपर कुछ उनकी वैल्यूज होती हैं। लेकिन अब ये वैल्यूज आती कैसे हैं वो आपको उससे मतलब नहीं है, एग्जाम में ये नहीं पूछा जाएगा। एग्जाम में बस ये पूछा जाएगा कि अगर आपको साइन थर्टी दे दिया हो तो साइन थर्टी की जो वैल्यू आप देख सकते हैं वन बाय टू, आपको वहां पे वन बाय टू लिखना है। उसी तरह अगर आपको कॉसेक 45 दे देते हैं, कॉसेक 45 मतलब आपको जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो इन दोनों को मिला के, इस लाइन को और इस लाइन को मिला के पूछा जाएगा, और आपको ये वैल्यूज याद होनी चाहिए कि कौन सी वैल्यूज कहां पे आएगी। अब देखिए यहां पर मैं आपकी हेल्प करूंगा इन वैल्यूज को बड़े आसान तरीके से याद करने में, ठीक है। हालांकि बड़ा दिख रहा है लेकिन बहुत आसान है इसको याद करना, तो ध्यान से समझेंगे स्टूडेंट्स। यहां आप देख सकते हैं, पहले मैं आपको दो लाइंस दिखा देता हूं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, और यहां पर एक और चीज आप लिख लेना साथ में, ये हो गया हमारा थीटा, मतलब इस तरफ जो वैल्यूज है वो थीटा की वैल्यूज है और इस तरफ जो वैल्यूज है वो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यूज है। क्लियर इतना? तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में आपको बताने की जरूरत नहीं है, ये जानी पहचानी रेशियोज है, लेकिन लिखी किस तरह से ये भी देख लो। यहाँ पे साइन कॉस टेन याद करो, सोना चांदी तोले, तो इस तरह से लिखा हुआ है। और उसके अलावा साइन का जो उल्टा लिखा है उसके बाद, अ, सबसे पहले आया है, और कॉस का उल्टा जो होता है सेक वो उसके बाद आया है, और टेन का उल्टा कॉट जो होता है वो उसके लास्ट में आ गया है। क्लियर स्टूडेंट्स? यहां पर देखेंगे इन डिग्रीज को थोड़ा सा याद करना है आपको। डिग्रीज कैसे याद करनी है, जीरो से पहले थर्टी पे जाएंगे, थर्टी का गैप है, उसके बाद देखो पंद्रह का गैप है, ठीक है, तो फोर्टी फाइव, उसके बाद दोबारा पंद्रह का, फिर थर्टी का, तो इसको इस तरह से याद कर लेना, गैप के हिसाब से कर लेना। तो जीरो से शुरू हुआ था और उसके बाद थर्टी का गैप, फिर फिफ्टीन का गैप, अगेन फिफ्टीन का गैप और दोबारा से थर्टी का गैप।
ठीक है, अभी बस इतने ही एंगल याद करने हैं। एग्जाम में ऐसा कुछ नहीं आएगा कि इसके बीच का कोई एंगल पूछ लेंगे, फॉर एग्जांपल 22 डिग्री पूछ लिया, ऐसा नहीं आएगा। ऐसे क्वेश्चन भी होते हैं लेकिन वो हायर क्लासेस के लिए हो जाते हैं, तो आपके टॉपिक में जो आएगा वो फिलहाल इतना ही आएगा। चलिए स्टूडेंट्स, अब हम जानना शुरू करते हैं कि इसको आपको याद कैसे करना है। देखिए, आपको एक लाइन तो याद करनी होगी, ठीक है, जो पहले वाली लाइन है अगर आप वो याद कर लेते हैं तो बाकी है ना मैथमेटिक्स, अ, टेक्निक से आप निकाल सकते हैं। कुछ फॉर्मूले यूज करने होंगे। फॉर्मूले क्या मतलब फ्रैक्शन, रेसिप्रोकल, ये करके। अब देखते हैं पहले तो आप ये कैसे याद करेंगे, ये भी याद करने का क्या तरीका है। देखिए स्टूडेंट्स, याद रखना जीरो और वन, ठीक है ना, सबसे छोटा क्या है साइन में, साइन में सबसे छोटा क्या है जीरो, मतलब साइन जीरो डिग्री में जीरो ही होता है, और साइन 90 डिग्री में वन हो जाता है। और ये जो रेशियोज दे रखी है ना आपको बाकी तीन, ये जीरो और वन के बीच में ही होंगी, आप चाहो तो इसकी वैल्यू निकाल के देख लो, ये जीरो और वन के बीच में ही आएगी, ठीक है। और ये असेंडिंग ऑर्डर में लगी हुई है। ये सबसे छोटा है, हाफ जो होता है आधा उससे बड़ा होता है, वन बाय रूट टू आधे से बड़ा होता है, ठीक है। अब कैसे बड़ा होता है आप ऐसे करके देख सकते हैं। देखिए one upon one by root two की वैल्यू क्या होती है वन पॉइंट फोर वन फोर। अब जब आप इसको डिवाइड करोगे ना तो आप देखोगे कि ये आधे से बड़ा है, ठीक है ना। देखो मतलब वन थाउजेंड ऊपर लिख के आपको ये अंदाजा लग जाएगा कि ये जो है, देखो अगर आप इसको काटोगे तो लगभग आप वन अपॉन सेवन आ रहा है, नहीं आ रहा, सॉरी कितना आ रहा है फाइव अपॉन सेवन, लगभग फाइव अपॉन सेवन आ रहा है। तो आधे से ज्यादा हो गया, सेवन का आधा क्या होता है साढ़े तीन, तो ऊपर साढ़े तीन आना चाहिए था लेकिन पांच है। इतना सब करने की जरूरत नहीं है, आपको याद करना है बस वन बाई रूट टू। उससे भी बड़ा होता है रूट थ्री बाई टू, ठीक है, रूट थ्री बाई टू। अब देखो याद कैसे करें, यहां पे वन बाई टू था, उसके बाद यहां पे रूट लग गया, उसके बाद रूट थ्री बाई टू, नीचे टू रिपीट हो रहा है, आप देख लो। और जो पहली, जो उसके बाद आएगा सबसे बड़ा नंबर आ जाएगा वन, ठीक है। तो पहली लाइन तो याद करनी पड़ेगी, अब वो आप अपने तरीके से करो, वो मैं नहीं जानता आप कैसे करोगे, ठीक है, मैं जिस तरह से आपको बता सकता था बता दिया। लेकिन हाँ, उसके बाद वाली लाइन कैसे याद करनी है वो बता सकता हूं। कैसे, देखिए यहां पर अगर आप देखो ऐसे घुमा दो इसको, ऐसे घुमा दो पूरे को, तो बन गया कॉस। आप देख लो यहां पे जीरो यहां आ गया, हाफ आ गया यहां पे, ये आ गया यहां पे, ये आ गया यहां पे, और वन आ गया यहां पे। घुमा दिया ऐसे, दूसरी लाइन भी याद हो गई ना। तीसरी लाइन देखो, जो टेन थीटा है, देखिए स्टूडेंट्स एक चीज होती है, टेन थीटा का एक फॉर्मूला है जो हम जब आइडेंटिटीज करेंगे ना तब आपको अच्छे से कराऊंगा, लेकिन फिलहाल याद करना पड़ेगा आपको। जो टेन है ना वो एक फॉर्मूले से आ सकता है, उसकी वैल्यू कैसे निकाल सकते हो, साइन अपॉन कॉस, ठीक है, ये एक फॉर्मूला है, बस अभी के लिए फिलहाल याद कर लो इसको। मतलब जो ऊपर दिया हुआ है ना उसको अगर आप अपॉन में कर दोगे तो टेन आ जाता है।
ठीक है। अब जो भी आपको ऐसे दिया होगा ना, जो वैल्यू दी होगी उसको अपॉन में कर देना, जो आंसर आएगा वो यहाँ पे आ जाएगा। अब मैं करके दिखाता हूं आपको, ठीक है। चलो मैं इस फॉर्मूले को यहाँ पे लिख देता हूं, साइन अपॉन कॉस लिख दिया यहाँ पे। अब देखिए एक चीज और बता देता हूं इंपॉर्टेंट, वो क्या है, आपको पता है कि अगर जीरो अपॉन वन लिखा होता है स्टूडेंट्स तो इसकी वैल्यू होती है जीरो, ठीक है ना, क्योंकि वन तो हर नंबर के नीचे लिखा होता है, ये अभी तक आपको पता लग गया। लेकिन अगर वन अपॉन जीरो लिखा है ना स्टूडेंट्स तो याद रखना इसको बोलते हैं नॉट डिफाइंड, ठीक है, नॉट डिफाइंड। जो मैंने एनडी लिखा हुआ है ना जहां पे, समझ लेना कि इसका मतलब मैथ्स में कुछ नहीं होता, ठीक है। चलो ये आपको समझ आ गया। तो कहने का मतलब है जब भी नीचे जीरो आ जाए ना तो समझ लेना वो नॉट डिफाइंड है, और जब भी नीचे वन आ जाए तो समझ लेना वो डिफाइंड है, उसको हम जीरो बोल सकते हैं। चलो अब हम शुरू करते हैं। चलिए यहां पर देखते हैं टेन कैसे आया होगा। यहां पर जो टेन आया है वो कैसे आया है, जीरो आया है, मतलब जीरो अपॉन वन। टेन की जो वैल्यू आई है वो जीरो ऐसे आई है। इन दोनों को मैंने अपॉन कर दिया, सिंपल। अच्छा वन अपॉन रूट टू कैसे, रूट थ्री कैसे आया होगा, देखो ये ऐसे आया होगा। मैंने वन बाई टू किया, वन बाई टू किया, उसको डिवाइड किया इससे, तो जब डिवाइड किया होगा तो ये घूम गया होगा, तो इसका मतलब टू अपॉन रूट थ्री आया होगा, जिसमें टू और टू कट गया, देखो वन अपॉन रूट थ्री आ गया। वन कैसे आया होगा, देखो वन अपॉन रूट टू को जब डिवाइड करोगे वन अपॉन रूट टू से तो ये टू ऊपर चला जाएगा, तो रूट टू से रूट टू कट गया, वन बचा। इसको तो करके दिखाने की जरूरत ही नहीं। रूट थ्री कैसे आया होगा, बिल्कुल उसी तरह मैंने क्या किया, रूट थ्री अपॉन टू को लिख दिया और मल्टीप्लाई बाय क्या किया, ये टू ऊपर चला गया और नीचे वन आ गया, ठीक है। तो ये टू से टू कट गया, ऊपर रूट थ्री बचा हुआ है तो रूट थ्री लिख दिया, नीचे वन की जरूरत नहीं होती। नॉट डिफाइंड कैसे आया, नॉट डिफाइंड स्टूडेंट्स देख लो, वन अपॉन जीरो करोगे तो नॉट डिफाइंड आएगा, मैंने आपको यहां पे बता दिया, क्लियर। तो ये तीसरी लाइन याद हो गई, सिंपल, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, बस ये जितना भी आपको मतलब तामझाम करना था वो ऊपर की तीन लाइनों में ही करना था। अब तो आपको पता है ना कि कॉसेक इसका उल्टा होता है, सेक कॉस का उल्टा होता है और कॉट जो है वो टेन का उल्टा होता है, ये पता है ना आपको। उल्टा मतलब रेसिप्रोकल करो, जो वैल्यू लिखी है ना उनको पलट पलट के लिख दो, खत्म। कहने का मतलब देखते हैं, कॉसेक लिखा है, अब कॉसेक की वैल्यू पहले नॉट डिफाइंड आ गई, क्यों आई? एक चीज समझना स्टूडेंट्स, कॉसेक साइन का उल्टा होता है, तो साइन की वैल्यू क्या है, जीरो। साइन की वैल्यू तो जीरो है ना। अब जीरो लिखा है तो जाहिर सी बात है इसके नीचे कहीं ना कहीं वन भी लगा होगा, और जब इसको पलटोगे तो नॉट डिफाइंड ही तो आएगा, क्योंकि जीरो नीचे पहुंच जाएगा।
इसको देखो वन बाई टू लिखा है, इसको पलट दो टू आ गया। वन बाई रूट टू लिखा है, पलट दो रूट टू आ गया। रूट थ्री बाई टू लिखा है, पलट दो टू रूट थ्री आ गया, टू अपॉन रूट थ्री। अब देखो यहां पर ये नई चीज इंटरेस्टिंग, यहां पे वन लिखा है, वन अपॉन वन। अब ये जीरो मत लगा देना अपनी तरफ से, वन लिखा है तो उसके नीचे वन ही है, है ना। तो जीरो लिखा होता तो उसके नीचे भी वन होता, और वन लिखा है तो उसके नीचे भी वन है, तो वन अपॉन वन को पलटोगे तो वन ही आएगा ना, इसीलिए यहाँ पे वन लिखा हुआ है। बस सब में ऐसा करना है, ठीक है। अब देखो सेक जो होता है वो इसका उल्टा होता है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, ये वन लिखा है तो इसके नीचे तो वन ही आएगा ना, अपनी तरफ से कभी भी जीरो मत लगाना, ये रूल बना लो, अपनी तरफ से जीरो नहीं लगाना नीचे, अपनी तरफ से वन लगा सकते हैं। वन अपॉन वन हो गया वन, इसको पलटेंगे तो देखो ये आ गया, इसको पलटा तो ये आ गया, इसको पलट दिया तो ये आ गया। यहां पर नॉट डिफाइंड क्यों आया है देख लो, यहां पे वन लगा था, जब इसको पलटोगे तो नॉट डिफाइंड आ जाएगा। लास्ट वाला करते हैं कॉट थीटा। कॉट में आपको देखो ये टेन का जो उल्टा होता है वो कॉट होता है। अच्छा, टेन की जो वैल्यू है असली में क्या है, वो जीरो है, तो जीरो अपॉन वन करोगे तो ये पलट के नीचे जीरो पहुंच जाएगा, इसलिए नॉट डिफाइंड है। इसको पलट दो ये आ गया, वन को पलटेंगे तो वन ही आएगा, रूट थ्री को पलट दो तो वन बाई रूट थ्री आ गया। और नॉट डिफाइंड को पल, कैसे पलटे, नॉट डिफाइंड को पलट के जीरो आता है, कैसे देख लो। नॉट डिफाइंड मतलब क्या है, वन अपॉन जीरो है ना, नॉट डिफाइंड यही तो होता है। इसको पलट पलट दोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो ऊपर आ जाएगा, वन नीचे आ जाएगा। तो जब वन नीचे आता है तो उसको तो जीरो लिख सकते हैं ना, तो इसीलिए यहां पे जीरो आया है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरह से आपको ये जो वैल्यूज है, ये टेबल है, याद करना है। और एक बार आप इसको याद कर लो तो आप जब भी एग्जाम में बैठोगे, करना क्या है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम मिलता है आपको, साइड में पहले ही रफ शीट पे बना लिया ये किसी कोने में, ठीक है, शीट्स आपको मिल जाती हैं टाइम से। उसके बाद जब एग्जाम शुरू होगा तो आप इसमें वैल्यूज देख देख के कर सकते हो। हालांकि मोस्ट कॉमन जो वैल्यूज आती हैं वो इन तीनों की आती हैं बेसिक एग्जाम्स में, लेकिन कभी-कभी इनसे भी आ जाती हैं। तो इसका मतलब है कि आपको चार्ट तो पूरा याद करना है और टेक्निक मैंने आपको अच्छे से समझा दी है। क्लियर स्टूडेंट्स? तो इसका स्क्रीनशॉट लेते हैं, उसके बाद जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो तो मैं अगली वीडियो में कराऊंगा, उसके बाद मैं वीडियो कंक्लूड करता हूं। सो स्टूडेंट्स, आई होप आपको आज की क्लास में जो भी कराया गया है समझ आया है और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का चार्ट अच्छे से बनाना आ गया है। सो नेक्स्ट क्लास में मैं आपके लिए लेके आऊंगा इसी चार्ट के ऊपर कुछ क्वेश्चंस, जिसमें हम बेसिक से हाई लेवल की क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे। So students, till then take very good care of yourselves, have a nice time, God bless you, bye bye.